नरेंद्र मोदी की नेतृत्व वाली केंद्र सरकार ने जस्टिस KG Bala Krishnan के नेतृत्व में एक आयोग का गठन किया है। यह आयोग आइंदा दो साल में इस बात का जायजा लेगा और पता लगाएगा कि धर्म परिवर्तित दलितों को क्या अनुसूचित जाति का आरक्षण दिया जाए या नहीं। लेकिन हम आज इस आयोग के ऊपर बहस तो करेंगे, लेकिन आपको एक ऐतिहासिक तथ्य बताएंगे जस्टिस रंगनाथ मिश्रा कमीशन की रिपोर्ट के बारे में। संक्षेप में हम आपको ये बताएं कि जस्टिस रंगनाथ मिश्रा कमीशन 2007 में गठित किया गया था और इस आयोग ने जो अपनी रिपोर्ट दी थी उस रिपोर्ट में स्पष्ट रूप से कहा था कि धर्म के भेदभाव को छोड़ते हुए सभी धर्म परिवर्तित दलितों को अनुसूचित जाति का आरक्षण दिया जाना चाहिए। Haque Ki Baat Irshadul Haque के साथ में हम जो नवगठित जस्टिस बालाकृष्णन आयोग है उसके बारे में बातचीत करेंगे और फिर हम उस पुराने दिनों का जिक्र करेंगे जब जस्टिस रंगनाथ मिश्रा के नेतृत्व में जो आयोग गठित किया गया था। जस्टिस रंगनाथ मिश्रा कमीशन की रिपोर्ट जो काफ़ी खुली रिपोर्ट है, पब्लिक डोमेन में मौजूद है, इस पे तो जिक्र करेंगे, लेकिन संक्षेप में जस्टिस KG Bala Krishnan commission के गठन के मकसद को हम समझने की कोशिश करते हैं ताकि आगे की बातें काफ़ी क्लियर हो जाएंगी। सुप्रीम कोर्ट में इस बात पे बहस चल रही है कि क्या धर्म परिवर्तित दलितों को उन शेड्यूल्ड कास्ट का दर्जा दिया जाना चाहिए या नहीं, क्योंकि 2004 में ईसाई समुदाय ने सुप्रीम कोर्ट में रुजू किया था और यह मांग की थी कि क्रिश्चियन जो दलित हैं और वो कन्वर्टेड हैं तो उन्हें आरक्षण का लाभ दिया जाना चाहिए। एक इसी तरह का एक पिटीशन डॉक्टर एम एजाज अली के नेतृत्व में 2020 में डाला गया, जिसमें इस बात की मांग की गई थी कि धर्म परिवर्तित मुसलमान जो दलित हैं उन्हें भी आरक्षण का लाभ दिया जाना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले हम आपको संक्षेप में बताना चाहते हैं कि अनुच्छेद 341 जो दलितों को आरक्षण देने के से संबंध रखता है, इसमें कई बार राष्ट्रपति के अध्यादेश के द्वारा संशोधन किया जा चुका है। सबसे पहले इसमें सिखों को शामिल किया गया और 1990 में राष्ट्रपति के अध्यादेश के बाद बौद्धों को, जो धर्म परिवर्तित दलित हैं बौद्ध समुदाय के, उन्होंने भी अनुसूचित जाति का आरक्षण का लाभ दे दिया गया। लेकिन अब तक धर्म परिवर्तित मुस्लिम दलित और धर्म परिवर्तित ईसाई दलितों को इससे वंचित रखा गया। इसी सिलसिले में जो सुनवाई हो रही है तो केंद्र सरकार ने जस्टिस बालाकृष्णन के नेतृत्व में आयोग गठित किया है और इस आयोग को दो साल के अंदर एक रिपोर्ट देनी है। उस रिपोर्ट में तीन बातों का जायजा लेना है कि क्या अनुच्छेद 341 में राष्ट्रपति के अध्यादेश से जो संशोधन होते रहे हैं उसे एक बार और संशोधित करके दलित मुसलमानों और दलित क्रिश्चियन को अनुसूचित जाति का लाभ दिया जा सकता है।
दूसरा, इस आयोग का काम यह भी होगा कि वह यह पता लगाए कि अनुसूचित जाति को मिलने वाले आरक्षण में अगर इसका दायरा बढ़ाया जाता है तो इस पूरे आरक्षण के मामले में किस तरह का इम्पैक्ट पड़ेगा। और जो तीसरा काम है जस्टिस बालाकृष्णन आयोग का, वह काम यह है कि जो धर्म परिवर्तन के बाद जो दलित अन्य धर्मों में चले गए हैं उनके स्टेटस पे क्या असर पड़ा है, क्या उनके साथ भेदभाव होता है। अब इससे एक बात हम आपको याद दिलाते हैं कि 1985 में सुप्रीम कोर्ट ने इस आर्गुमेंट को स्वीकार कर लिया था कि धर्म बदल लेने से जाति व्यवस्था और उसकी भेदभाव में कोई बदलाव नहीं आता, और साथ ही साथ जो धर्म परिवर्तन करते हैं तो दूसरे कम्युनिटी में भी जो भेदभाव की वही प्रक्रिया, वही सिस्टम है जो हिंदू समाज में है। इसके बाद आती है बात 2007 की, जब केंद्र में मनमोहन सिंह की सरकार थी, उन्होंने रिलीजियस एंड लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी से जुड़े जस्टिस रंगनाथ मिश्रा कमीशन का गठन किया था और रंगनाथ मिश्रा कमीशन ने एक लंबी और विस्तृत रिपोर्ट पेश की थी, जिसमें इस रिपोर्ट में कहा गया है, तो जस्टिस रंगनाथ मिश्रा की सिफारिश में जो महत्वपूर्ण सिफारिश है, जो 2007 में की गई सिफारिश है, इसमें स्पष्ट रूप से जस्टिस रंगनाथ मिश्रा कहते हैं कि धर्म परिवर्तन के बाद से जातीय भेदभाव नहीं रुकता और इसलिए जो धर्म परिवर्तन के बाद जो दलित अन्य धर्मों में चले गए हैं, जिसमें ईसाई और इस्लाम शामिल हैं, तो उन्हें भी अनुसूचित जाति का लाभ दिया जाना चाहिए, उन्हें अनुसूचित जाति स्वीकार किया जाना चाहिए और उन्हें आरक्षण का लाभ दिया जाना चाहिए। और आयोग ने अगली पंक्ति में स्पष्ट रूप से कहा है कि अनुसूचित जाति का लाभ पे जो धार्मिक बंदिश है वो सिर्फ सीमित कर दिया गया है बौद्धों के लिए, हिंदुओं के लिए और सिखों के लिए, यह उचित नहीं है। लिहाजा हर धर्मावलंबी जो दलित हैं और उन्हें भी अनुसूचित जाति का दर्जा दिया जाना चाहिए। इस्लाम और ईसाई में धार्मिक भेदभाव की बात तो नहीं है, लेकिन इन दोनों समुदायों में धार्मिक इन दोनों समुदायों में जातीय भेदभाव पूरी तरह से रची बसी है। तो अब आइए जस्टिस बालाकृष्णन आयोग के गठन के बाद जो उस आयोग को जांच करनी है, तो मुझे यह लगता है कि जस्टिस बालाकृष्णन को सबसे पहले इस मामले में जांच करने से पहले जस्टिस रंगनाथ मिश्रा कमीशन की रिपोर्ट को पूरी तरह से गहराई के साथ पढ़ लेना चाहिए, ताकि उन्हें अपने रिपोर्ट तैयार करने में एक बहुत बड़ा आधार मिल जाए। क्योंकि ऑलरेडी 2007 में जस्टिस रंगनाथ मिश्रा कमीशन ने जातीय भेदभाव का जिक्र किया था और इसी आधार पे उसने ये रिपोर्ट दी थी कि धर्म परिवर्तित दलितों, दलित मुसलमानों और दलित क्रिश्चियन को भी आरक्षण का लाभ दिया जाना चाहिए।
अब इसमें जो एक तीसरा पक्ष है वो ये है कि क्या धर्म परिवर्तन के बाद किसी तरह का स्टेटस पे, उनके स्टेटस पे क्या फ़र्क पड़ा है, इसकी भी जांच की जाए। और इस आयोग का जो एक और महत्वपूर्ण काम है वह यह है कि ये जो अनुसूचित जाति को जो आरक्षण दिया जाता है, उस आरक्षण के ऊपर अगर इन्हें मुस्लिम दलित और क्रिश्चियन दलित को शामिल कर लिया जाता है तो उसके बाद उस आरक्षण की रूपरेखा पे क्या फर्क, क्या प्रभाव पड़ेगा। तो ऐसे में देखना होगा कि भविष्य में बालाकृष्णन आयोग जो अपनी रिपोर्ट दो साल के बाद पेश करने वाला है तो वह अपनी रिपोर्ट में क्या कहता है।